नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel technical delight में। दोस्तों यहाँ पे हम आज एक IOCL की वैकेंसी आई है जो Diploma और ITI दोनों के लिए है, तो उसको डिस्कस करेंगे। यहाँ पे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये वैकेंसी का नोटिफिकेशन आपका आया हुआ है चौबीस एक दो हज़ार बाईस का और इसकी लास्ट डेट है अठारह दो दो हज़ार बाईस। तो आप इस चीज़ को क्लियरली देख लें यहाँ पे। और इसकी वेबसाइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा, जहाँ से आप ये नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लेंगे। आप इसको केयरफुली रीड कर सकते हैं एंड फॉर्म को फिल कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पे डिस्कस करता हूँ वैकेंसीज़ के बारे में। तो ये रीजन वाइज है, जैसे रीजन वाइज इसमें डिवाइडेड कर दिया है कि जैसे आप अगर उत्तर प्रदेश के हैं तो उत्तर प्रदेश में किस किस चीज़ की पोस्टें हैं और कितनी कितनी पोस्टें हैं और यू आर की कितनी है, ओ बी सी कितनी है, एस सी, एस टी और ई डब्ल्यू एस की कितनी है, ठीक है। तो यहाँ पे वेस्ट बंगाल में कितनी सीटें हैं, वेस्ट बंगाल में जो और नेम ऑफ पोस्ट के हिसाब से, उसके बाद असम में, उत्तर प्रदेश में, बिहार में मैकेनिकल की कितनी है, इलेक्ट्रिकल कितनी है, ये सारी पोस्टें यहाँ पे कैटेगराइज की गई हैं। तो एक डाट ये चार्ट है पूरा, तो आप इसको देख सकते हैं। और उसके बाद हरियाणा, दिल्ली, झारखंड, उसके बाद पंजाब, गुजरात, मध्य प्रदेश, उसके बाद महाराष्ट्र। तो इन सब जगहों पे जो जो पोस्टें हैं, जितनी जितनी पोस्टें हैं और ऑन रिजर्व की कैटेगरी वाइज, उसको आप देख सकते हैं। ओके, एज लिमिट का क्या है क्राइटेरिया है आपका, age not be more than twenty six year as on twenty four one two thousand twenty two. और बाकी आपको रिलैक्सेशन मिलेगा, जो गवर्नमेंट रूल है उसके हिसाब से आपको रिलैक्सेशन दिया जाएगा। इसमें जो पोस्ट है आपकी engineering assistant mechanical grade four की, इसमें थ्री ईयर Diploma और two year through lateral entry after ITI minimum one year duration in any of the following discipline, mechanical engineering चाहे ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग से। ओके, और आपके जो मार्क्स होने चाहिए Diploma में वो fifty five percent marks minimum होने चाहिए। उसके बाद आते हैं इलेक्ट्रिकल के लिए। इलेक्ट्रिकल में क्या है कि three year Diploma in electrical engineering, चाहे ITI के बाद लेटरल एंट्री हो तो इलेक्ट्रिकल, चाहे इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में, और फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स होने चाहिए ग्रेड फोर में। उसके बाद इंजीनियरिंग असिस्टेंट, इसमें क्या है three year Diploma minimum one year duration any of the following discipline. इसमें जो ब्रांचेज दी गई हैं वो बहुत सारी ब्रांचेज हैं। Electrical, electronics and communication engineering है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन इंजीनियरिंग है, electronics and radio communication engineering है। उसके बाद आपका इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कंट्रोल इंजीनियरिंग है, instrumentation and process control engineering है और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग। ये सारी ब्रांचेज, छः ब्रांचेज हैं जो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आपको सारी चीज़ें समझ में आए क्लियरली। उसके बाद इंजीनियरिंग असिस्टेंट, इसके लिए मांगा है आपका थ्री ईयर Diploma और केमिकल से मैकेनिकल, ऑटोमोबाइल, इलेक्ट्रिकल, तो इसमें सारे बहुत सारी ब्रांचेज भर सकते हैं। इस वाले पोस्ट को फॉर्म फिल आप सभी लोग कर सकते हैं। उसके बाद आते हैं हम टेक्नीशियन अटेंडेंट पे। टेक्नीशियन अटेंडेंट के लिए मांगा है टेंथ प्लस ITI पास होना चाहिए आपका, और ड्यूरेशन जो है दो साल के ड्यूरेशन के साथ वो होना चाहिए। Candidate should possess trade certificate और national trade certificate by issued by S C V T और एन सी वी टी, चाहे एस सी वी टी से हो चाहे एन सी वी टी से, दोनों में से कोई सा भी होगा तो आप लोग एलिजिबल हैं फॉर्म को अप्लाई करने के लिए।
उसके बाद आते हैं, इसमें ट्रेड का नाम दिया है, ड्यूरेशन दिया हुआ है आपको, जैसे ऊपर लिखा गया तो इलेक्ट्रीशियन के लिए दो साल का ड्यूरेशन, सारी ब्रांचेज का ड्यूरेशन यहाँ पे दिया गया है। आप ड्यूरेशन वाइज उस चीज़ को फॉर्म को फिल कर सकते हैं। जैसे मैकेनिक डीजल का है ये, इसका एक साल का ही ड्यूरेशन है, ओके, बाकी सारे का दो साल ड्यूरेशन है। उसके बाद पे स्केल वगैरह जो आपका रहेगा, तो देखिए आप पे स्केल यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे ग्रेड फोर के लिए यहाँ पे है पच्चीस हज़ार से लेके एक लाख पाँच हज़ार तक, और सैलरी अटेंडेंट के लिए जो है तेईस हज़ार से लेके अठहत्तर हज़ार तक का, और basic pay and D A H R A ये सच अदर बेनिफिट ये आपको अलग से दिए जाएंगे इसमें। The cut off date of, माने जिस दिन से आपकी एज काउंट होगी वो आपकी चौबीस एक दो हज़ार बाईस है, उस दिन से आप छब्बीस साल के हो जाने चाहिए। ये कट ऑफ डेट आपको प्रोवाइड करवा दी गई है और इसी डेट तक आपको एज, एज का क्राइटेरिया फुलफिल करना है। एप्लीकेशन फ़ी जो है आपका वो जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए सौ रुपये है। बाकी अदर ट्रेड के लिए, अदर कैंडिडेट्स के लिए S C S T P W D के लिए उनके लिए फ़ीस नहीं लगेगी। ऑनलाइन मोड से आपको फ़ीस ली, ली जाएगी। ओके, ये पाइपलाइन डिवीज़न का है वैकेंसी। उसके बाद कंसेशन एंड रिलैक्सेशन देख सकते हैं आप, अठारह छब्बीस साल, ओबीसी के लिए तीन साल और एस सी एस टी के लिए पाँच साल है। उसके बाद आते हैं हम अदर डिटेल्स पे। सिलेक्शन मेथोडोलॉजी है, ये कैसे सिलेक्शन करवाया जाएगा, तो ये आपका selection will process will be consist of written test and proficiency test, मैंने स्किल टेस्ट के माध्यम से और रिटन टेस्ट के माध्यम से करवाया जाएगा। और बाकी सारी चीज़ें इसमें दी गई हैं, आप इसको पढ़ सकते हैं। जो मेन पॉइंट है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। रिटन टेस्ट जो होगा वो आपका टेंटेटिवली माने अप्रॉक्सीमेटली आपका सत्ताईस तीन दो हज़ार बाईस यानी मार्च में होने की संभावना है। यानी आपका संडे के दिन पेपर में भी कंडक्ट करवाया जाएगा, अगर कोरोना वगैरह कुछ नहीं रहता है तो इनफैक्ट ये इस डेट तक पेपर कंडक्ट करवा भी लेंगे। और आप ये भी देख सकते हैं और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे और उसमें क्वेश्चन हंड्रेड क्वेश्चन होंगे, ईच करेक्ट आंसर से भी एक मार्क का होगा, ठीक है। दिया है कि सेवेंटी फाइव क्वेश्चन, जो सेवेंटी फाइव क्वेश्चन होंगे वो आपके होंगे ट्रेड से, और उसके पच्चीस क्वेश्चन जो होंगे वो आपके होंगे general aptitude, general English, numerical aptitude and general knowledge, इन सब चीज़ों से। ITI ट्रेड वालों के लिए भी सेम पैटर्न है, सेवेंटी फाइव क्वेश्चन होंगे और उसके बाद पच्चीस क्वेश्चन जो होंगे, सेवेंटी फाइव क्वेश्चन जो आपके होंगे वो ट्रेड से होंगे, और बाकी अदर क्वेश्चन जो होंगे वो general aptitude, reasoning and general knowledge, numerical वगैरह इन सब चीज़ों से होंगे। Technical discipline from general science ITI trade से, ओके। ये तो आपको सिलेबस भी डिस्क्राइब हो गया, यानी सेवेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव यानी थ्री रेशियो वन, टेक्निकल आपका थ्री रेशियो में रहेगा, टेक्निकल थ्री रेशियो में, और नॉन टेक आपका वन रेशियो में। तो ये आपके लिए बहुत अच्छा चांस है और पेपर का पैटर्न भी सही है। और टाइम जो आपको दिया जाएगा 120 मिनट का आपको टाइम दिया जाएगा। Duration of written test will be 90 minute, आपको 90 मिनट का दिया जाएगा, लेकिन जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स वगैरह हैं उनके लिए 120 मिनट का टाइम रहता है, ओके। तो ये थोड़ी सी वैकेंसी थी और जो बहुत ही अच्छी वैकेंसी आई हुई है। आप लोग आप लोग इसको फिल करिए। बाकी कोई प्रॉब्लम होती है आपको तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए और वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलिए आप। इस पर आपको हम वैकेंसी की अपडेट देते हैं और जो जो लेटेस्ट अपडेट रहती है वो सारी अपडेट इस चैनल पर प्रोवाइड करवाई जाती है। तो ये चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।